हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों आज हम एक थ्रिलर मूवी के साथ वापस आए हैं जिसका नाम है the sand, जो कि 2015 में रिलीज हुई थी। मूवी के शुरुआत में हम एक ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स को देखते हैं जो कि बीच पर पार्टी करने आए थे। वहीं पर उन्हें एक अजीब सा एग मिलता है, तो वो लोग उसे लेकर मस्ती करने लगते हैं, जिसके कारण वो कुछ कुछ जगह से टूट जाता है। ऐसे ही सुबह हो जाती है और सभी लोग टायर्ड होकर अपनी गाड़ियों में सो रहे होते हैं। हम मार्शा को देखते हैं जिसकी तबीयत रात के पार्टी के बाद खराब हो जाती है। तभी दूसरी लड़की केली सैंड पर एक बर्ड को देखती है। वो बर्ड अचानक से सैंड के अंदर समा जाती है। केली को समझ आता है कि इस सैंड में कुछ तो गड़बड़ है। वो तुरंत मार्शा को चिल्लाकर कहती है कि सैंड पर पाँव मत रखना, पर उससे पहले मार्शा ने अपनी पैर सैंड पर रख दी थी। उसका पैर वहीं पर अटक जाता है, जैसे ही कोई अंदर की तरफ उसे खींच रहा हो। वो उसे नहीं निकाल पाती। अब वो अपने हाथों की मदद से पैर को निकालने की कोशिश करती है तो उसके हाथ भी सैंड के अंदर चला जाता है। ये देख उसी का ही एक दोस्त उसकी मदद करने के लिए सैंड के ऊपर चला जाता है। उसे सभी मना कर रहे होते हैं पर वो किसी की बात नहीं सुनता। पर उस सैंड के ऊपर वो दौड़ नहीं सकता, उसके पैर अटक जाते हैं जिसके कारण वो गिर जाता है नीचे। अब उसका पूरा शरीर उस सैंड में चिपक गया था। एक अजीब तरह का क्रिएचर उसके स्किन को एंड बॉडी को खा रहा होता है। ये देख उन्हीं में से एक लड़का अपनी गाड़ी को स्टार्ट करने की कोशिश करता है ताकि वो उसके पास जाके उसे सैंड से उठा पाए, पर वो गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। दूसरा दोस्त उसे बचाने के लिए उसकी ओर एक रस्सी फेंकता है, पर वो वहाँ से बाहर नहीं आ पाता है और वो सैंड उसे पूरा निगल जाता है। ये सब देख के सभी लोग बहुत ही ज्यादा घबरा जाते हैं। उन्हें नहीं समझ आता है कि कल रात तक तो यहाँ पर सब कुछ ठीक था, फिर आज अचानक ऐसे कैसे हो रहा है। सैंड को चेक करने के लिए कैली अपने हाथ को सैंड के ऊपर रखती है। वहाँ उसे सैंड के अंदर से कुछ चीजें निकलते हुए दिखती है, जिससे ये लोग समझ जाते हैं कि इसी के कारण ये सब कुछ हो रहा है। वो सभी लोग आपस में डिसाइड करते हैं कि वो लोग अपनी जगह से सैंड में नीचे नहीं उतरेंगे। यहाँ पर हम एक मोटा सा आदमी गिलबर्ट को देखते हैं जो कि नशे में धुत होकर एक ड्रम में सो रहा था और वो बुरी तरह से उसके अंदर फंस चुका था। उसकी तभी नींद खुलती है और उसे इस सैंड के बारे में कुछ भी नहीं पता होता है। वो खुद की बॉडी को उस ड्रम के अंदर से निकालने की कोशिश करता है तो सभी लोग उसे चिल्ला के बताते हैं कि वो बाहर ना निकले वरना ये सैंड उसे खा जाएगा। वो लोग बैठ के ठंडे दिमाग में सोचने की कोशिश करते हैं कि इस जगह से कैसे निकले। रात को पार्टी करते वक्त इन सब ने अपने फोन्स को कार के ट्रंक में रखा था और कार की हेडलाइट भी पूरी रात जल रही थी, जिसके कारण कार की बैटरी खत्म हो जाती है तो कार भी स्टार्ट नहीं होती है। जैसे जैसे टाइम बीतता गया उन्हें तेज धूप लगने लगती है। धूप से खुद को बचाने के लिए वो लोग अपने ऊपर सनस्क्रीन लगा लेते हैं। उसी वक्त उन सब की नजर सैंड पे पड़े हुए उस बड़े से एग पर पड़ती है। वो एग पूरी तरह से फट चुका था, जिसे लेकर पिछली रात ये सब मस्ती कर रहे थे। उन्हें समझ में आता है कि इसी एग से कोई क्रिएचर निकल के उस सैंड में मिल गया है। सैंड को चेक करने के लिए केली सैंड के ऊपर एक चीज फेंकता है, उस चीज को भी वो क्रिएचर निगल जाता है। ये सब समझ जाते हैं कि रात के पार्टी में बहुत सारे लोग थे और बाकी के लोग भी यहाँ से नहीं जा पाए होंगे। रात को वो सब सैंड में ही सो रहे थे, जिसके कारण ये सैंड उन सबको निगल गया है। सभी को भूख लगने लगती है।
उन सब के खाने का सामान एक टेबल पर पड़ा हुआ होता है। उसे लेने के लिए जोना अपने स्केटबोर्ड को सैंड के ऊपर रख के उसी के ऊपर से टेबल तक जाने की कोशिश करता है, पर जैसे ही वो एक पैर टेबल के ऊपर रखता है तो उसका दूसरा पैर स्केटबोर्ड के साथ फिसल जाता है। वो जैसे तैसे करके खुद को बैलेंस करता है। तभी वो देखता है कि सैंड के अंदर से वो क्रिएचर बाहर आ रहा है। वो फटाफट से छलांग लगा के टेबल के ऊपर चढ़ जाता है। वहीं पर उसे एक बैग के अंदर खाने का सामान मिलता है। वो एक बनाना निकाल के उसे खाने लगता है तो उसे उल्टी हो जाती है। और तभी जैसे उसकी नजर उसके पेट पर पड़ती है तो वो देखता है कि उसके पेट में बहुत ज्यादा जख्म हो गई है, जो कि टेबल पर चढ़ते वक्त उन क्रिएचर्स ने किया था। जोना अब भी पैनिक नहीं होता। वो अपने सारे दोस्तों के ओर खाना फेंकता है। थोड़े ही देर में उसके पेट का जख्म और भी ज्यादा बढ़ने लगता है और वहाँ की स्किन पिघलने लगती है। वो दर्द के मारे उसी टेबल पर लेट जाता है। रोनी अपने सारे दोस्तों को कहती है कि उनके मोबाइल इसी गाड़ी के ट्रंक में है, उन्हें वो किसी हालत में निकालना पड़ेगा ताकि उससे वो लोग मदद बुला पाए, पर कोई भी अपनी जगह से हिलना नहीं चाहता है। तो रोनी अपने दोस्त चंदा की मदद से एक टॉवल को पकड़ के उस डिक्की को खोलने की कोशिश करती है। उसे बहुत ही सावधानी से ये काम करना पड़ता है, अदरवाइज वो नीचे गिर सकती थी। फाइनली रोनी ने ट्रंक को खोल दिया था। तभी उनकी नजर आगे एक चलती गाड़ी पर पड़ती है। वो उन्हीं की तरफ आ रहे थे और वो इसी बीच का सुपरवाइजर थे। उसके ऊपर ध्यान देने के चक्कर रोनी का पैर फिसल जाता है और उसकी हाथों की उंगली ट्रंक से दब जाती है। वो दर्द के मारे चिल्लाने लगती है। मदद के लिए उसके सभी दोस्त सुपरवाइजर को बुलाने लगते हैं। वो उन्हें कहते हैं कि वो सभी यहाँ पर फंस गए हैं। उनका मदद करने के लिए जैसे ही वो सुपरवाइजर आगे आता है और गाड़ी से उतरता है, सभी लोग चिल्ला के उन्हें मना कर रहे होते हैं सैंड पर उतरने से, पर उस सुपरवाइजर को सैंड पर उतरने के बाद भी कुछ भी नहीं होता है। वो जोना के पास जाके उसे पूछता है कि तुम्हारे साथ ऐसा कैसे हुआ। फिर वो गिलबर्ट के पास जाके उसे उस ड्रम से निकालने की कोशिश करता है, पर वो उसे वहाँ से नहीं निकाल पाता है। वो उन सबको कहता है कि मैं यहाँ पर अपना रेस्क्यू टीम भेजूंगा थोड़ी ही देर में, जो तुम्हें यहाँ से बचा के ले जाएंगे। फिर वो रोनी के पास जाता है तो रोनी उससे मदद मांगता है, पर वो सुपरवाइजर उसका मदद नहीं करता है, क्योंकि उन्हें ऐसा लग रहा होता है कि ये लोग नशे में हैं और नशे के कारण ये सब हुआ है। वो उन्हें पूछता है कि तुम लोग नीचे क्यों नहीं आ रहे हो और तुम लोग यहाँ से क्यों नहीं जा सकते हो, मैं तो खुद ही सैंड पे खड़ा हुआ हूँ। केली बताती है कि इस सैंड के अंदर एक क्रिएचर है जिसने उसके दो दोस्त को जान से मार दिया है और सैंड के अंदर निकल गया है। सुपरवाइजर को उनकी बातों पर यकीन नहीं होता है और वो कहते हैं कि मुझे ऐसा गेम नहीं खेलना है। वो उन पर गुस्सा दिखा के अपना गन निकालने जाते हैं, तभी उनका की सैंड पर गिर जाता है। वो इस की को उठाने जाते हैं तो सभी उन्हें इत्तला करते हैं कि वो सैंड को टच ना करे। वो किसी की भी बात नहीं सुनते हैं और अपने हाथ से सैंड को टच कर देते हैं। अब उन क्रिएचर ने उनके हाथ को भी पकड़ लिया था।
और उनका हाथ सैंड के अंदर धंसता ही जाता है। वो अपना एक पेपर स्प्रे निकाल के उनके ऊपर स्प्रे करता है, जिसका इफेक्ट उन क्रिएचर पर थोड़ा बहुत तो पड़ता है। तो वो सुपरवाइजर अपने हाथ को खींच के मिट्टी से निकालता है, पर तब तक उनके आधे हाथ को उन क्रिएचर ने खा लिया था। ये देख वो बहुत ही ज्यादा डर जाता है, साथ ही साथ बहुत पेन होता है। वो डिसबैलेंस होके सैंड के ऊपर गिर जाते हैं। केली फटाफट से वहां जाके उस पेपर स्प्रे को उठा लेती है ताकि इसका वो लोग आगे जाके यूज कर पाए, और उस सुपरवाइजर की पूरा बॉडी वो सैंड निगल जाता है। मीत सभी को बताता है कि वो सुपरवाइजर सैंड पर उतर पाया था क्योंकि उनके जूते मजबूत थे। उसका फैब्रिक काफी स्ट्रांग होने के कारण वो क्रिएचर उसका कुछ नहीं कर पाए। मीत सबको कहता है कि अपने अपने टॉवल और कपड़े अपने पैर पर बांध के हम लोग इस सैंड से बाहर जा सकते हैं। ये बात सुन के चैंडा उसकी ओर अपना एक टॉवल फेंकती है। उसे पकड़ने के चक्कर एक बैरियर टूट जाता है और मीत सैंड के ऊपर गिर जाता है। वो क्रिएचर बाहर आके उसके खून को चूसने लगता है और देखते ही देखते उसकी पूरी बॉडी सैंड के अंदर समा जाता है। ये लोग अपने तीन दोस्त को खो चुके थे, जिसके कारण ये सब बहुत ही ज्यादा परेशान होने लगते हैं। केली अब अपने कैबिन का एक और बैरियर की मदद से कार के ऊपर जंप लगाती है। वो दोनों मिलकर रोनी की उंगली को ट्रंक से निकाल देते हैं। इधर गिलबर्ट उस ड्रम में काफी देर से फंसा हुआ था, जिसके कारण उसके बॉडी में जख्म होने लगते हैं और वहां से खून बहने लगते हैं। जैसे ही उसके खून के कुछ बूंदे उस सैंड पर गिरते हैं तो वो क्रिएचर उसे स्मेल करते हुए बाहर आता है। वो तीनों लड़कियां एक दूसरे के मदद से कैबिन के बैरियर के पार्ट्स को यूज करके टेबल तक एक रास्ता बनाती है। फिर एक एक करके दो लड़की टेबल तक पहुंच जाती है जोना के पास। रोनी की उंगली काफी देर तक ट्रंक में फंस गई थी तो उसमें से ब्लीडिंग हो रही थी। वो अपने हाथ को एक कपड़े से लपेट लेती है, फिर उस टेबल तक पहुंचने की कोशिश करती है, पर बीच में ही उसके हाथ से कुछ खून के बूंदे सैंड पर गिर जाती है। ये देख वो बहुत ही ज्यादा घबरा जाती है और उसका बैलेंस बिगड़ने के कारण वो सैंड पर गिर जाती है। बाकी सबके जैसे उसका भी वहीं पर मौत हो जाती है। इधर गिलबर्ट का भी काफी खून बह रहा था, जिसके कारण वो क्रिएचर उसके ड्रम के ऊपर चिपकने लगते हैं। देरी ना करते हुए चैंडा अपने पैर पे दो टॉवल बांधती है, फिर रेत के ऊपर से दौड़ते हुए एक कार पर पहुंच जाती है जो कि सुपरवाइजर का कार होता है। उन कॉटन फैब्रिक्स के कारण उसे कुछ भी नहीं होता। ये देख सभी को काफी हौसला मिलता है, पर अब तक काफी देर हो चुका होता है। इतने सारे इंसानों को खा के वो क्रिएचर काफी स्ट्रांग हो चुका होता है। वो गिलबर्ट के ड्रम को तोड़ते हुए उसके अंदर से आके उसे खा जाता है। ये देख बाकी दो लड़कियां बहुत ज्यादा घबरा जाती है क्योंकि क्रिएचर का साइज काफी बड़ा हो चुका था। वो क्रिएचर अब चैंडा को स्मेल करते हुए कार के ऊपर चढ़ने की कोशिश करता है, जिससे चैंडा डिसबैलेंस होकर कार के ऊपर ही गिर जाती है और वहीं बेहोश हो जाती है। रात को उसे अचानक वहीं पर होश आती है। उसे सुपरवाइजर के कार में एक एयरबोट मिलती है। वो उसे फुला के सैंड पर रख देती है, जिसके मदद से जॉना और केली कार तक आ जाते हैं। अब तक ये क्रिएचर साइज में काफी बड़ा हो चुका था।
वो क्रिएचर उन पर हमला करते तो केली उसके ऊपर फ्यूल डाल देती है, फिर माचिस से उसके ऊपर आग लगा देती है। वो तीनों कार के अंदर बैठ के गेट को लॉक कर देते हैं और वहीं पर सो जाते हैं। अगली सुबह उनकी गाड़ी के पास एक आदमी आता है, वो उन तीनों को जगाता है। ये लोग समझ जाते हैं कि अब सैंड से कोई खतरा नहीं है, तो सैंड पे उतर के वहां से चले जाते हैं। यहीं पर ये मूवी खत्म होती है। आशा करते हैं आपको आज की एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आज के लिए यहीं तक, मिलते हैं एक और एक्सप्लेनेशन के साथ। तब तक के लिए bye, have a great day.